हूँ मैं अपनी जिन्दगी सरवशक्तिमान परमेश्य को देता हूँ क्योंकि क्योंकि सरवशक्तिमान की एक आदत है आपके बाप की आपके बेस्ट फ्रेंड की आपके बॉस की इश्युमसीगी एक आदत है वो नथिंग को लेके सम्थिंग बना सकते हैं यह उसकी आदत है कि वो तूटे हुऊं को चुनता है जोडने के लिए और आशिशित करने के लिए उसकी आदत है जब वो रोटियों को तोडता है तो हजारों को खिलाता है यह उसकी आदत है यह आपके और मेरे बॉस की सुनध्यान से ही यह उसकी आदत है अब आपको फैसला करने है अब आपको ये decision लेना है कि हाँ मेरा हो गया जनम किसी घराने में या ये बिमारी मुझे वंशों से मिली या ये गरीबी मुझे वंशों के श्राप से मिली तो क्या करेंगे आप उस गरीबी में दारू पीने चले जाएंगे उस गरीबी में खुदा को गालिय निकालेंगे उस गरीबी में अपने बच्चों को पीटेंगे अपनी वाइव को पीटेंगे हस्बेंड को गालिय निकालेंगे या आप परमेशों के नजदिक जाने का फैसला करेंगे Daniel ने कहा अब जो होना था वो हो गया अब अगर मैं परमेश्र के साथ नहीं हूँ, तो मैं इससे डाउन ही जाऊँगा, इससे उपर तो नहीं आऊँगा, पहले यह बात ध्यान से समझो, आपके पास खोने के लिए कुछ नहीं, क्या कर लेंगे, अब हमें बंद कर दिया, घर से दूर कर दिया, सब कुछ खतम कर दिया, अब क्या कर लेंगे, अब यह तो नीचे जाएंगे और, खुदा को नहीं मानेंगे, और नीचे जाएंगे, बंधवाई में और छितर बड़ेंगे, फैसला किया, कि नहीं, कुछ भी हो जाए, बाइबल के खिलाफ नीचे लेंगे, राजा के बंदे को आग्या दी, कि हम यह खाना नहीं खाएंगे, जो बाइबल के खिलाफ है, हमें तू साथ बात दे दे, और दस दिन बाद हमारे फेस को देख, वो दूसरे लड़कों से ज़्यादा शाइन होंगे, यानि वो determined था, वो फैस्ता कर चुका था, कि anything शैतान अपना best shot दे, जब मेरा टाइम आएगा, मैं अपना best दूँगा, उसने best shot खाए शैतान के, best shot उसने खाए, पर उसका टाइम जब आया, उसने best मारे शैतान के, क्या करेंगे आप, क्या कुछ नहीं कर सकते, अपने वन्ष के वीचे में आप कुछ नहीं कर सकते, जहां से आप निकले आप कुछ नहीं कर सकते, पर आप एक फैसला कर सकते हो, क कि मैं अपने लाइफ परमेश्र को दूँगा और मैं अपने लाइफ बाइबल के वचनों के अनुसार चलाओंगा